खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए।
और अब बात करेंगे साध्वी प्रज्ञा की। साध्वी प्रज्ञा के चुनाव प्रचार पर कल से रोक लगी हुई है। चुनाव आयोग ने विवादास्पद बयान को लेकर साध्वी प्रज्ञा पर रोक लगाई है। साध्वी प्रचार तो नहीं कर रही हैं, लेकिन कल से वो लगातार मंदिर मंदिर के चक्कर लगा रही हैं। साध्वी आज भी भोपाल के एक हनुमान मंदिर में पहुंची और पूजा की। तस्वीरें आप देखिए। मध्य प्रदेश की भोपाल सीट से BJP की प्रत्याशी हैं प्रज्ञा सिंह ठाकुर और अपने विवादित टिप्पणियों के चलते बहत्तर घंटे का बैन चुनाव आयोग का वो झेल रही हैं। प्रचार तो नहीं कर पा रही हैं, लेकिन मंदिर जरूर पहुंच गई। कल भी मंदिर गई थी और आज भी भोपाल के हनुमान मंदिर पहुंची हैं साध्वी प्रज्ञा। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं मंदिर के बाहर साध्वी प्रज्ञा BJP की प्रत्याशी हैं भोपाल सीट से और अपनी विवादित टिप्पणियों के चलते वो सुर्खियों में रहती हैं और एक बार फिर सुर्खियों में प्रज्ञा सिंह ठाकुर प्रचार तो नहीं कर पा रही हैं, चुनाव आयोग ने बहत्तर घंटे का बैन लगा रखा है, लेकिन मंदिर पहुंच गई प्रज्ञा ठाकुर। और ये दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, एक तरफ आज की तस्वीर हनुमान मंदिर के सामने और दूसरी भजन कीर्तन करते हुए भक्ति में लीन प्रज्ञा सिंह ठाकुर कल भी मंदिर पहुंच गई थी।
ये का ये प्रांगण है जहां बजरंग
तीन माफ कीजिएगा, बहत्तर घंटे का ये बैन है, तीन दिन का बैन है और कल भी ये बैन उन पर बरकरार रहेगा। प्रचार नहीं कर सकती हैं, लेकिन ये दो तस्वीरें आपके सामने जो दिखा रही हैं साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर का टेम्पल रन। आज हनुमान मंदिर पहुंची और कल भी मंदिर में भजन कीर्तन करती हुई नजर आई थी प्रज्ञा सिंह ठाकुर।
कल पूरे दिन साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने मंदिरों के दर्शन किए। सुबह की शुरुआत भजन से की, मंदिर में ही भोजन किया और फिर मंदिर में आरती के बाद दिन को खत्म किया। और आज दिन की शुरुआत साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर फिर मंदिर दर्शन से कर रही हैं। अपने घर से निकली हैं, कुछ ही कदम की दूरी पर मां दुर्गा उत्सव समिति की ये, ये का ये प्रांगण है जहां बजरंगबली की प्रतिमा है। वहां दर्शन करने के बाद अब साध्वी प्रज्ञा निकल रही हैं अगले मंदिर दर्शन के लिए। कैमरा पर्सन दुर्गेश साहू के साथ ज्ञानेंद्र तिवारी, एबीपी न्यूज, भोपाल।